नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। आज हम बात करेंगे बेडरूम से संबंधित वास्तु। दक्षिण दिशा में या पश्चिम दिशा में जब हमारा बेडरूम होता है तो समस्या होती है कि दक्षिण दिशा में खिड़कियाँ नहीं रखनी है, शास्त्र के अनुसार पश्चिम दिशा में भी नहीं रखनी है, खास करके नैऋत्य कोण में। और नैऋत्य कोण का बेडरूम सबसे अधिक सुकून देने वाला होता है। क्या करें, आइए इसके उपाय को जानेंगे, किस प्रकार से खिड़कियाँ का निर्माण करना है। बेडरूम एक महत्वपूर्ण हिस्सा है हमारे जीवन का। हम जीवन का सबसे अधिक समय बिताते हैं। अच्छी नींद, अच्छा सुख चैन, अच्छी सी नींद का मतलब होता है नई ऊर्जा। नई ऊर्जा से परिपूर्ण जब आप रहते हैं तो आप दिन भर सारा कार्य अच्छी तरीके से कर सकते हैं। बेडरूम जब दक्षिण पश्चिम दिशा सबसे उचित मानी जाती है, बात कर रहा हूँ नैऋत्य कोण की, लेकिन शास्त्र के अनुसार इसमें मना कर दिया जाता है खिड़कियाँ नहीं खोलनी है। वहीं शास्त्र में इसके कुछ उपाय बताए गए हैं कि दक्षिण दिशा में जब आपको खिड़कियाँ खोलनी हो या दक्षिण पश्चिम कॉर्नर पे जब खिड़कियाँ रखनी हो तो आपको एक विशेष उपाय करनी चाहिए कि खिड़कियाँ तो अति आवश्यक है, खिड़कियों के बिना हमारा बेडरूम अधूरा अधूरा सा लगता है। बेडरूम में खिड़कियाँ रहेगी तो ताज़ी हवा आएगी, नई ऊर्जा प्रवेश करेगी, आप अच्छा महसूस करेंगे और अच्छे से अपने कार्यस्थल पर कार्य कर सकते हैं। लेकिन अगर कुछ लोग कहते हैं खिड़कियाँ नहीं दे सकते दक्षिण में, नहीं, खिड़कियाँ दे सकते हैं, शास्त्र के अनुसार ही दे सकते हैं। बस आपका vastu Shastra के विशेष ध्यान रखना है कि खिड़कियाँ भी हो जाए और किसी प्रकार की कोई समस्या भी ना हो जाए। तो देखना क्या है, आइए हम एक डायग्राम से समझते हैं कि आपको करना क्या है। प्रकार से समझने के लिए हमने एक डायग्राम बनाया है। इस डायग्राम को देखकर हम समझने का प्रयास करेंगे। ये पूर्व दिशा, पश्चिम दिशा, उत्तर दिशा और दक्षिण दिशा। मान लिया जाए ये ब्लू से जो घेरा है, इस ब्लू घेरे को देखिए, ये ब्लू वाले, ये आपका घर है। अब यह है कि हमारे दक्षिण दिशा ये हो गई, दक्षिण दिशा और पश्चिम दिशा में हम शयन कक्ष बनाते हैं vastu Shastra के अनुसार। और घर के प्रमुख व्यक्ति का शयन कक्ष इस कॉर्नर, मतलब नैऋत्य कोण, ये नैऋत्य कोण है, ये अग्नि कोण है और ये ईशान कोण है, वायु कोण है, यहाँ पर होनी चाहिए। तो हम मान लिया जाए आपका शयन कक्ष यहाँ बना हुआ है इस प्रकार से, ध्यान दें खिड़कियों के विषय में विशेष उपाय इस पे हम बताने जा रहे हैं। ये आपका शयन कक्ष एक बड़ा सा मास्टर बेडरूम बना हुआ और यहीं पर होना चाहिए शास्त्र के अनुसार। तो लेकिन खिड़कियां मना की गई है, तो खिड़कियों के लिए क्या करना है, कॉर्नर, ये जो कॉर्नर है, कॉर्नर वाले स्थान में जैसे आपका शयन कक्ष यहाँ तक है तो इसमें से 50% आप लें ये इस दूरी के, और इस दूरी के 50% यहाँ तक, यहाँ तक लें। तो आपको क्या करना है, इस दूरी में आपको वाल पूरा भर देना है, मतलब पूरे आपके दीवार रहेंगे इसमें, ये आपका पूरा दीवार रहेगा। खिड़कियां अब यहाँ से यहाँ के बीच में आप खिड़कियां दे सकते हैं।
जब आप खिड़कियाँ देंगे तो खिड़कियों के लिए आपका ये जगह बच गया और रूम में ये जगह बच गया, माने इन स्थान इन स्थान पे आप खिड़कियाँ दे सकते हैं। और दूसरा क्या ध्यान देना, मान लीजिए शयन कक्ष इधर बनता है तो इस इस रूम कमरे में शयन कक्ष में बनाने में खिड़कियां देने में कोई समस्या नहीं है, चूंकि ये कॉर्नर नहीं पड़ रहा है। कॉर्नर सिर्फ आपको कॉर्नर से बचना है कि कोने में खिड़कियां नहीं देनी। अब देखिए खिड़कियां तो आपने यहाँ दे दिया, लेकिन इसका संतुलन करने के लिए आपको उत्तर दिशा पे विशेष ध्यान देना है। जैसा कि हमने इस घेरा को इस बनाया है ये रेड से, कि आपको जगह आपको दक्षिण तरफ कम छोड़ना है, पश्चिम तरफ कम छोड़ना है। इसके संतुलन के लिए आपको पूर्व दिशा में अधिक जगह छोड़ना है और उत्तर दिशा में अधिक जगह छोड़ना है, बस यही करना है। ये वास्तु को संतुलन कर लेगा। दूसरी बात, खिड़कियों की संख्या। मान लिया आपने यहाँ पे दो कमरे या तीन कमरे बनाए हैं, तीन शयन कक्ष है आपके, तीनों में खिड़कियाँ हैं, तो यहाँ तीन खिड़कियाँ हैं, तो आपको ध्यान देना इन खिड़कियों से बड़े साइज की खिड़कियाँ आपके उत्तर दिशा में होना चाहिए, इसको संतुलित करने के लिए। इससे बड़े और इससे बड़े एरिया का, या फिर यहाँ पर दो है तो इस तरफ में आपको चार खिड़कियाँ देनी है, द्वार देना है। मतलब यहाँ की संख्या, आपको खिड़कियों की संख्या यहाँ जितनी, इससे आप संतुलन करने के लिए इस एरिया और इस एरिया में खिड़कियाँ और दरवाज़ों की संख्या आपको बढ़ा देना है। तो ये वास्तु को संतुलन कर सकता है। आप अपने शयन कक्ष में बेझिझक होकर खिड़कियां दीजिए, कोई समस्या उत्पन्न नहीं होगी, ये इसको संतुलन करेगा। लेकिन वास्तु के नियमों का विशेष आपको ध्यान रखना ही रखना है, इस बात पर विशेष ध्यान देंगे। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।